मेरा जो रूल है जटिनी का है जटिन जो इस किरिदार की मेन नाइका थी जिनके उपर यह परी स्टोरी है उनकी अलग स्टोरी थी वह बहुत ही गरीब भरकी ओरत है बहुत सौरी लड़की थी और उसके शादी ऐसे घर में हो जाती है जहां पैसे को बहुत महत्व देते हैं कुआर जया हिए कीनती होता है और करो रुपश अजया होते यह तो यह कहानी है यह इक दम नर्मल परिवार की लड़की की कहानी है जिसके हें के रुपए की मत होती है और मैं मतलब जटिनी जो है नहीं ला पाती उसको बहुत सारे मम सारे मतलब elegant जैसे Dorton जमाने में औरतों को जिन जिन बातों के आगे होकर गुजरना पड़ता था, वो सारी चीजें हैं, उसके बावजूद भी जटनी पड़ी लिकी नहीं रहती है, और वो मतलब अंजाने में एक ऐसी दवा अपने सास को देती है, जो मतलब गंती से उनकी मृति हो जाती है, उसक जाती है, इसकी भी जटनी पर आ जाती है, फिर उसका हापती उसके घरवाले बहुत नेगटिव हो जाते है, उसके प्रती और प्रती और वो सब कुछ जो जटनी का प्रेम जिस तरीके से डबलब हुआ था, जो धीरे धीरे जीरे बहुत ही मतलब critical situation और बहुत ज्यादा तन सुस्क्रालबे किस तरीके से जट निकाल देता इसको घर से और फिर उसको रियलाइज होता है कि शायद में पड़ी लिकी होती है, तो आज मेरे जिन्दगी में यह नहीं होता है, और फिर वो पढ़ना शुरू करती है, पढ़ते पढ़ते, फिर जट उसको जाता है, उसको अपने गल्ती का हैसास होता है, ँश ज मतलब जटनी को भो झाकर जटनी को लाता है, फिर जट पैसे की वही प्राबलोम एक बेटा हो जाता है, फिर पैसे का जञञट प्राबलम, फिर वो बढ़त कमाने जाता है और अब तेले मतलब जटनी को बहुत स्ट्रımız करना पड़त फेज जोतना, भर समालना, लोगों की तानी सुनना, फैमिली वाले एगेंस्ट में होते हैं, मैंना, फाइनली मैं यही कहूंगी, कि एक औरस की संगरश की ओपर यह आधारी ते फिल्म जटनी, एक फ्रेम की ओपर आधारी ते ही जट जटनी, कि इनके फ्रेम आज से बहुत न कि आज भी भिहार में, नजाने कितने सालों से उंके गाने, उंके गानों के उपर प्रफॉर्म करते हैं बच्चे और आज भी करते हैं, और नजाने कितने युगो-युगो तद करेंगे, तो मैं बस, especially thanks करती हूँ एनिल पतिंग जी का और रगुबीर जी का और जिलनों को मुझे इस करेक्टर के लिए सिलेक्ट किया, उन सब का, कि मुझे इतनी पुरानी स्टोरी के उपर काम करने का मौका मिला, और एक ऐसी कुरिदार जटीनी, जिसको दुनिया के हर लोग जानते हैं, जिसको मतलब जो एक परंपरा पर आधारी थे, उस औरत की रोल को मैंने मुझे एहसास हुआ कि एक गाउं की औरत की रूप, एक गाउं की लड़की का रूप, उसके बहवार, उसके बात करने का तरीका, और इतना, बहुत जैसे हम जैसे लड़किया, बहुत नॉर्मल लाई जीते हैं, लेकि इन जटनी के रोल के लिए मुझे थोड़ा सा स्टोर करना परा, थोड़े महनत करनी परी, वर्काउट करना परा मुझे कारेक्टर को, रियालिटी में बदलने के लिए ताकि लोगों को ये ना लगे, कि मैं जटनी नहीं हूँ, मैं बस यहीं चाहती हूँ, मेरे दर्शक मुझे जटनी ही समझे और अहीं समझे, जोती में हूँ यहीं चाहती है।